आज हम इस वीडियो में बात करेंगे LIC G1 लक्षे प्लान नंबर 933 की इस पॉलिसी को लेने के लिए व्यक्ति की मिनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम 50 साल की होनी चाहिए यहाँ व्यक्ति का पॉलिसी टर्म रहेगा 13 से 25 साल के बीच इस पॉलिसी की खास बात यह है कि यहाँ व्यक्ति को उसके प्रिमियम पेंग टर्म में 3 साल की छूट मिल जाती है यानि कि अगर उसने पॉलिसी 10 और 21 साल का ले रखा है तो उसे सरफ 18 साल तक ही प्रिमियम पे करना होगा इस policy में व्यक्ति कम से कम एक लाग का minimum समय short करवा सकता है जो कि बहुत अच्छी बात है उन लोगों के लिए जो ज़ादा समय short करवाना और फॉर्ड नहीं कर सकते चलिए अब इसे एक example से समझते हैं मान लीजी कि एक व्यक्ति ये policy लेता है इस व्यक्ति की एच 30 साल है और ये 21 साल का premium paying time चुनता है जहां उसे सरफ 18 साल तकी policy का premium pay करना है समय short ये व्यक्ति यहां लेता है 10 लाग का इस हिसाब से उसके पहले साल का premium with 4.5% tax निकल करके आता है 53,140 रुपीज और दूसरे साल से अगले 17 साल तक उसे pay करना होगा 51,995 रुपीज 30 साल से लेके अगले 18 साल तक ये व्यक्ति यहां लगबग लगबग 9,37,054 रुपीज का premium pay कर चुका होगा 18 साल पूरे होने के अगले 3 साल यहां व्यक्ति को किसी तरह का कोई premium pay नहीं करना फिर पॉलिसी के 21 साल पूरे होते ही इसकी maturity हो जाती है और व्यक्ति को लगबग 21,39,000 का return amount दे दिया जाता है बट इनके सगर policy term के दुरान policy holder व्यक्ति की मृत्यू हो जाती है तो यहां उसके death benefit के रूप में किसी को भी उसकी policy का premium और पे नहीं करना होगा और उसके nominee को policy के sum में short का 10% हर साल मिला करेगा इस example के according nominee को 10 लाग का 10% यानि की हर साल 1 लाग रुपे दे दिया जाएगा policy की maturity होने तक nominee को यह amount मिलता रहेगा और policy की maturity होते ही nominee को sum में short का 110% यानि की 11 लाग रुपे और bonus amount के तौर पर 10,29,000 और final additional bonus एक लाख यानि की total 22,29,000 रुपे nominee को दे दिया जाएगा कुछ और benefits जो LIC G1 लक्षे में आपको देखने को मिलते हैं वो है व्यक्ति 2 साल बाद इस policy के against loan ले सकता है और 2 साल बाद ही चाहे तो इसे surrender भी कर सकता है साथ ही साथ वो इसमें tax deductions claim करने के लिए भी eligible है इसके अलावा customers के लिए additional riders जो LIC G1 लक्षे में available हैं वो है accidental death and disability rider, accident benefit rider, term assurance rider, critical illness rider